Jai Hind, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। ECHS polyclinic Ambala cantt से धांधली की खबर आ रही है। ECHS के नियम के मुताबिक ECHS polyclinic से रेफर करने के बाद उपलब्ध इलाज के मुताबिक एक ECHS beneficiary अपनी मर्जी से एम्पैनल हॉस्पिटल को चुनकर इलाज करवा सकता है, लेकिन ECHS polyclinic Ambala cantt में ऐसा नहीं है। एक वेटरन ने यह बताया है कि ECHS polyclinic Ambala cantt के डॉक्टर रेफर करने के बाद हॉस्पिटल के नाम भी बताते हैं कि ECHS beneficiary को किस हॉस्पिटल में जाना है। इसका मतलब एम्पैनल हॉस्पिटल्स वालों ने ECHS के डॉक्टरों के साथ सांठगांठ बना रखी है कि आप मरीजों को मेरे हॉस्पिटल में ही भेजना, उसके बदले जो भी हो। एक वेटरन ने यह बात कमेंट करके बताई है। वेटरन ने कहा, ECHS polyclinic Ambala cantt में एक धांधली चल रही है। जब बोला हुआ है कि मरीज अपनी मर्जी का एम्पैनल हॉस्पिटल निर्धारित करके उसमें इलाज करवा सकते हैं, लेकिन ECHS polyclinic Ambala cantt के डॉक्टर कहते हैं जहां हम बताएं उसी हॉस्पिटल में जाओ। इसके बारे में कहां शिकायत करें? इस धांधली तो तुरंत रुकवाया जाना चाहिए। तो आइए इसके लिए एक मुहिम चलाएं और इस वीडियो को इतना शेयर करो कि यह रक्षा मंत्रालय और DESW के अधिकारियों तक पहुंचे और ऐसे डॉक्टरों को तुरंत हटाएं और ECHS polyclinic Ambala cantt के ECHS लाभार्थियों से फीडबैक लेकर ऐसे डॉक्टरों के खिलाफ जांच के बाद उचित कार्यवाही करें। बात रही कि इस धांधली की शिकायत कहाँ करें, तो बताना चाहती हूँ कि इसके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उसको देखें, पूरा तरीका बताया हुआ है। Jai Hind.
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.